नमस्कार, आप देख रहे हैं MBT news C. दोस्तों, आप जे कि जनता को मूर्ख नहीं बना सकते। जनता कभी भी आपसे जे कि समझदार और जे कि होशियार है। दोस्तों, जब जे कि चुनाव आयोग से जे कि पूछा सुप्रीम कोर्ट ने कि आप उन राजनीतिक दल का हिसाब हमको बताइए जिस राजनीतिक दल के पास जे कि पैसा चुनावी फंड के नाम पर जे कि आता है। चुनाव आयोग ने साफ साफ इनकार कर दिया कि हम नहीं बता पाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने फिर से सवाल किया कि आप हमें जे कि अनेक को अलग अलग पार्टी का जे कि यह जे कि सर्वे निकाल करके दीजिए कि किस पार्टी को कितना किस साल में चुनावी फंड जे कि मिला है। चुनाव आयोग ने इस पर भी हाथ खड़े कर दिए और नहीं बताया। दोस्तों, यह खबर जे के निकल करके सामने आ चुकी है और बखूबी तरीका से कुछ ऐसे राजनीतिक दल हैं जिसका हिसाब जे कि होना निश्चित ही तय है। दोस्तों, आप हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, मैं बता देना चाहता हूं, जब बड़ी बड़ी जब पार्टियां होती है तो उस पार्टी के अनेकों जे की सर्विलांस के अनेकों जे की एजेंसी के नज़र में जे की बड़ी बड़ी पार्टियां जे की रहती है, जैसे बीएसपी, बहुजन समाज पार्टी और जे की कांग्रेस, BJP, यह तीनों जे की बड़ी पार्टियां जे की है। तो यह सभी जो है कि सुप्रीम कोर्ट और जे की अन्य एजेंसियों की नज़र में जे की बनी रहती है। दोस्तों, जब मोदी जी से जे की पूछा गया कि आप अपना जे की चुनावी फंड का हिसाब जे की दीजिए, तो मोदी ने जे की साफ साफ इनकार कर दिया कि मैं जे की नहीं बता सकता। ठीक है, आप नहीं बता सकते, लेकिन चुनाव आयोग जे की बताएगा कि आप जे आपके पास कितना चुनावी फंड जे की लोगों के द्वारा जे की आती है, चंदा के रूप में जे की आता है, इसका हिसाब आपको बताना पड़ेगा। चुनाव आयोग ने भी हाथ जे की खड़े कर दिया और जे की नहीं बताया, लेकिन यह जनता है, हलक में हाथ डाल करके यह जे की निकलवा लेती है, सच उगलवा लेती है कि आपके पास जे की कितना चंदा कहाँ से जे की आता है, कौन जो है कि चंदा देता है आपको, और चंदा देता है तो फायदा क्या है उसको। दोस्तों, इस बात पर जे कि ध्यान दीजिएगा कि आप अगर चंदा देते हैं किसी राजनीतिक दल को तो आपको फायदा होता है या नहीं होता है। अब दोस्तों जो है कि BJP को जो कि 23% से 23% चंदा जो कि 2014 के पहले जो कि मिलता था और आज 54% जो कि हो चुका है। कौन ऐसे जो कि लोग है, वही जनता है जो 23% देती थी और वही जनता है जो आज 54% पर जो कि पहुंचा दी है।
सिर्फ जे कि चुनावी जे कि फंड जे कि मिला है। अब इसमें सोचने वाली विषय यह है कि आप जे कि फंड मिला है या काला धन जो वापस लाने की बात कर रहे थे उसको जे कि आपने एकत्रित कर लिया है। अगर आपने एकत्रित किया है तो उसका जे कि हिसाब जे कि देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। चुनावी फंड आपको मिलता है, सबसे जे की बड़ी पार्टी राजनीतिक पार्टी BJP है, सबसे धनी पार्टी जे की BJP भी बन के बैठी हुई है। वह कहती है कि हमें लोग चंदा देते हैं, तो चंदा 23% वही चंदा जे की लोग देते थे और वही जे की जनता आज 54% पर कैसे जे की पहुंचा दी। क्या इसमें बड़े बड़े उद्योगपतियों की हाथ है? क्या बड़े बड़े उद्योगपति इसमें जे की सम्मिलित हैं जो आपको करोड़ों रुपया जे की चंदा के रूप में दे रहे हैं? अगर दे रहे हैं तो उन्हें जे की फायदा क्या है, क्यों दे रहे हैं? इस विषय पर जे की जनता भली भांति जानती है कि आपके पास कहां से पैसा आ रहा है और कौन दे रहा है और जे कि उसको क्या लाभ है। आपको कुछ उद्योगपतियों का नाम जे कि मालूम है, कुछ अंबानी अडानी का तो नाम आप लोग जे कि जानते ही होंगे, बाकी किसी का जाने या ना जाने। बाकी तमाम जो है कि जगह से चुनावी फंड, चुनावी बॉन्ड के नाम पर जे कि उनको जे कि मिलता है। यह जे कि चुनाव आयोग ने साफ इनकार कर दिया कि हम नहीं बताएंगे। मोदी ने जे कि भाग खड़े हुए बोले कि मैं नहीं बता सकता हूं कि मेरे पास कितना जो है कि धन है और कितनी बड़ी जे कि मैं रकम जे कि हमारे पार्टी के अंदर है। यह खाता जी की लीक कैसे जे कि हो गया, मैं आपको समझाता हूं। Times of India, the Times of India जी की एक पेपर न्यूज में इस बात का जिक्र हुआ और खुलासा किया कि 2014 के पहले 23% तक जी की चंदा जी की BJP को मिलती थी और उससे जी की चुनाव जी की जीतते थे, लड़ते थे, जो भी करते थे। लेकिन आज इतने बड़े बड़े उद्योगपति जो कि BJP से कंसल्ट और जो कि जुड़ चुके हैं कि यह लोग जो कि कोई कितना भी इतना जो कि पैसा जो कि देते हैं लोग, इतना पैसा देते हैं लोग कि आज 54% तक जो कि पहुंच गई है। 854 जब 23% जो कि मिलता था तो 854 करोड़ थी और आज जो कि 2300 कुछ करोड़ रुपया जो कि एक साल के अंदर चुनावी बॉन्ड में मिलता है।
और वह जे कि पैसा जे कि मिलता है तो मोदी जी क्या करते हैं, उन लोगों के लिए जे कि काम करते हैं कि नहीं करते हैं, यह जनता भली भांति जानती है। इसका हिसाब होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। Supreme court ने जे कि यह जे कि निर्णय लिया कि अब इस चीज को जे कि बंद कर दिया जाएगा, चुनावी बॉन्ड नहीं मिलेगा किसी पार्टी को, तो इस पर जे कि मोदी जी आग बबूले जे कि हो गए और वह जे कि चाहते हैं कि हमें चुनावी बॉन्ड जे कि मिलता रहे, मैं माला माल जे कि बनता रहूं और चुनाव जे कि जीतता रहूं। चुनावी बॉन्ड जे कि मिलना, चुनावी बॉन्ड जे कि प्राप्त करना, यह एक प्रकार से ऐसा जे कि बन गया है कि छोटे व्यापारी है तो उसको धमका कर भी लिया जा सकता है, बड़ा है तो उसे आसानी से लिया जा सकता है। कुछ लोग लालच बस देते हैं, कुछ लोग जे कि धमकी बस देते हैं, कुछ अपना जान बचाने के लिए लेते हैं देते हैं और कुछ जान जे की बचवा रहे हैं। दोस्तों मैं बता दूं, इस प्रकार से नरेंद्र मोदी के पास जे कि अथाह जे कि पैसा एकत्रित हो रहा है। इस पर जे कि सुप्रीम कोर्ट जो निर्णय लेना चाहता है कि चुनावी बॉन्ड को समाप्त कर दिया जाए, तो आप इस पर जे कि आपकी क्या राय है, आप अपना राय जरूर बताइएगा। और दोस्तों मैं बात करूं कि बिहार में आज जे कि बहुमत साबित करने का आज आखिरी दिन है और सुबह से सभी विधायकों के अंदर उठा पटक जे की चल रही है, जोड़ तोड़ की प्रक्रिया चल रही है, आज जे की जारी है। उसमें जे कि आज शाम तक जे कि निर्णय जे कि फैसला जे कि हो जाना है कि सरकार जे कि नीतीश की जाती है कि रहती है। दोस्तों अगर नीतीश की सरकार बाई दबा जे कि अगर चली गई, अगर बाई चांस की मैं बात कर रहा हूं, 99% नहीं, मैं 1% की बात कर रहा हूं कि अगर उस स्थिति में नीतीश की सरकार अगर चली जाती है तो कल्पना कर सकते हैं कि BJP का क्या हश्र होगा। और BJP 2024 में जो सेमीफाइनल खेल रही है इस टाइम, उसका नतीजा उसके सामने जी की क्या होने वाला है। जिस प्रकार से तोड़ और जे की तोड़ जोड़ की राजनीति करना और लोगों को जो है कि अपने काम को बेहतरीन बताना और लोगों के काम को, अनेक विपक्षी दलों को काम को गलत बताना, जो एक प्रकार से पेशा है, वह जे कि आर पार की लड़ाई आज जे के सामने है और आज होकर ही रहेगा। दोस्तों मैं बता दूं, करोड़ों रुपया खर्च करके नरेंद्र मोदी ने करोड़ों रुपया खर्च करके Rahul Gandhi को पप्पू साबित किए।
पप्पू साबित करने में, Rahul Gandhi को पप्पू साबित करने में करोड़ों रुपया खर्च कर दिए, लेकिन Rahul Gandhi चंद घंटे, चंद मिनट और बिना खर्च निःशुल्क सेवा के साथ मोदी को पनौती करार दे दिए और मोदी को पनौती साबित कर दिए। आप लोगों ने देखा होगा, एक बार पनौती नाम से जी की उनकी लिस्ट जी की जारी हो गई थी, पनौती पनौती के नाम से जी की जाने जा रहे थे, और वह पनौती है या नहीं है यह आपको तय करना है। आप जी की हमारे पिन कमेंट में कमेंट कर सकते हैं, पिन कर सकते हैं और बता सकते हैं कि नरेंद्र मोदी देश के लिए पनौती है या नहीं है। दोस्तों, किसी के राजनीतिक और किसी के पर्सनली चीज पर जे की हस्तक्षेप किसी का हक नहीं बनता है जे की करना, लेकिन जब सरकार हमारे लिए है, सरकार आपके लिए है, तो सरकार से सवाल और जवाब जे की करना भी किसी प्रकार से दोष नहीं है, किसी प्रकार से दोष नहीं होती है। सरकार से जे कि आप सवाल और जवाब कर सकते हैं, सरकार से जे कि पूछ सकते हैं। सरकार जे कि नहीं बताना चाहती है इसका एक अलग विषय है, और सरकार क्या करना चाहती है यह विषय एक अलग विषय है, लेकिन सरकार से जे कि पूछना और नहीं पूछना यह एक अलग विषय है। दोस्तों, मैं बता दूं कि आज 99% जिस प्रकार से 12 से 35 विधायक बिहार में, 12 से 35 विधायक BJP और nitish kumar की पार्टी से लोग लापता हैं, वो सब जो है कि पूरी पूरी अनुमान जी की लगाई जा रही है कि वह तेजस्वी यादव से जाकर जी की मिल चुके हैं और तेजस्वी यादव सरकार जी की बनाने जा रहे हैं। सरकार शाम तक जी की निर्णय हो जाएगा कि बनेगा या नहीं बनेगा। दोस्तों, आप बिहार में किनके सरकार जी की चाहते हैं जरूर हमें बताइएगा। और दूसरी बात, उद्योगपति जब दे रहे हैं इतना चंदा राजनीतिक दल को, तो सभी का नाम उजागर होना चाहिए कि किसने कितना चंदा दिया। चुनावी बॉन्ड के नाम पर जो कि आप चंदा लेकर के जो भी कुछ कर रहे हैं ठीक है, लेकिन आपको जो कि नाम को उजागर करना चाहिए कि नहीं चाहिए कि किसने किस पार्टी को कितना चंदा दिया, यह बताना चाहिए। ठीक, अगर नहीं बताते हैं तो आप फ्रॉड हैं और आप जो कि जनता के साथ, आप जो कि देश के साथ गद्दारी कर रहे हैं, आप धोखेबाज हैं, धोखेबाजी जी की कर रहे हैं, यह साबित होना चाहिए। हालांकि Supreme court ने जी की यह बात जी की बोला है कि इस चुनावी बॉन्ड को अब समाप्त कर देना चाहिए, अब समाप्त जी की हो जाना चाहिए, मैं इसे समाप्त करूंगा। तो Supreme court से आप कितना हद तक सहमत हैं, आप अपना राय जरूर बताइएगा। दोस्तों, साथ ही साथ हमारे चैनल को विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और ये कि आप कहाँ से हैं, वीडियो देख रहे हैं किस जगह से, आप जरूर हमें ये कि बताइएगा। दोस्तों, जिस प्रकार से जयंत चौधरी को अपने पाले में ला करके और nitish kumar को अपने पाले में ला करके नरेंद्र मोदी इस बात को जो कि समझना चाहते हैं, इस बात से गदगद हैं कि हम जो कि सभी जगह से जो कि चुनाव जीत रहे हैं, तो यह जो कि एक प्रकार से भूल है, क्योंकि कुछ ऐसे जो कि वोटर्स होते हैं जो कभी भी लालच के बस में इधर से उधर नहीं होते हैं, और कुछ को जो कि खरीदा बेचा जा सकता है और कुछ जो कि धांधली करके अपने पाले में लाया जा सकता है। तो सभी हथकंडा जो कि BJP अपना रही है, लेकिन इससे भी सावधान रहने की जरूरत है।